हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल gharelu nuskhe asardar upay में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको होठों के कालेपन को दूर करके होठों को नरम, मुलायम और गुलाबी बनाने का एक आसान सा घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। इस नुस्खे के इस्तेमाल से आपके होठों का कालापन पूरी तरह से दूर हो जाएगा, आपके होठों की पपड़ी भी पूरी तरह से दूर हो जाएगी और आपके होंठ नरम, मुलायम और गुलाबी हो जाएंगे। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को जरूर क्लिक कर लें जिससे मेरे सभी नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। सर्दियों में अक्सर हमारे होंठ बहुत ज्यादा ड्राई हो जाते हैं, उन पे पपड़ी आ जाती है, साथ ही होठों पर कालापन भी आ जाता है। मेरे इस नुस्खे के इस्तेमाल से होठों का कालापन दूर होगा, होठों की पपड़ी भी दूर हो जाएगी और होंठ नरम, मुलायम, गुलाबी होंगे। इसके लिए सबसे पहले आपको लेना होगा कोलगेट। आपको कोलगेट लेना होगा। कोलगेट हमारे होठों के कालेपन को दूर करने में बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव होता है। इसका इस्तेमाल आप जरूर करें, यह बहुत ही इफेक्टिव होता है होठों के कालेपन को दूर करने में। आपको कोलगेट लेना है थोड़ी सी मात्रा में। अब आपको इसमें मिक्स करना है थोड़ी सी मात्रा में नींबू का रस। थोड़ी सी मात्रा में आपको नींबू का रस इसमें मिक्स कर लेना है। नींबू का रस भी होठों के कालेपन को दूर करने में बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव होता है। नींबू के इस्तेमाल से हमारे होंठ गुलाबी होने लगते हैं, साथ ही होठों की पपड़ी भी दूर होती है। आपको इससे इन दोनों चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेना है इस तरह से। अब आपको इसका इस्तेमाल करना है। आपको इसे अपने होठों पर लगाना है। इस तरह से एक लेयर आपको अपने होठों पर लगाना है और इसे 10 मिनट के लिए लगा के छोड़ देना है। 10 मिनट के लिए आप इसे लगा के रखें, फिर आप नॉर्मल पानी से इसे धो लें। इसके आप, इससे आपके होठों की पपड़ी दूर हो जाएगी और आपके होंठ नरम, मुलायम और गुलाबी हो जाएंगे। इससे आपके होठों का कालापन दूर करने में बहुत ही ज्यादा मदद मिलेगा। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल बटन को भी जरूर क्लिक कर लें जिससे मेरे नए वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में।